ये एक AI बॉट है जिसे चेस खेलने के लिए डिज़ाइन किया गया था और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, एक बच्चे के साथ चेस खेलते हुए इस AI बॉट ने उसकी फिंगर ग्रैब करी और उसको पकड़कर तोड़ दिया। गूगल के AI लैम्डा पर काम करने वाले ये गूगल इंजीनियर जिनका नाम ब्लेक लेमोर है, वो बोलते हैं कि उन्होंने गूगल कंपनी छोड़ दी क्योंकि उन्हें लगता था कि गूगल का ये AI कॉन्शियस हो रहा है।
Let's now turn back to the India story aspect of this and AI and how AI could affect all of us and help all of us. And for that,
Meanwhile, China amplifies its state-aligned campaign by using AI-generated deepfake news anchors.
The race to outdo each other in the artificial intelligence space has reached a new level as Meta announced a new language model based on artificial intelligence.
Snap entering the AI race today, rolling out its own ChatGPT-powered chatbot for Snapchat Plus subscribers.
And let's turn our attention now to artificial intelligence or AI, which has been in everyone's mind space.
How would you feel living in a world controlled by artificial intelligence?
AI या फिर Artificial intelligence आज की डेट में एक बहुत बड़ा बज़ वर्ड बन चुका है और हर जगह इसके बारे में बात हो रही है। लेकिन जब भी कोई चीज़ बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो जाती है तो उसके साथ एक चीज़ ज़रूर जुड़ कर आती है, वो होता है उसका मिस इन्फॉर्मेशन या उसका मिस यूज़ होना। और Artificial intelligence के केस में भी ऐसा ही कुछ है। बहुत सारे ब्लॉग्स, आर्टिकल्स और यूट्यूबर्स आपको बहुत सारी फेक इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं AI के रिगार्डिंग। तो इसलिए मैं आपके लिए लाया हूँ ये वेल रिसर्च वीडियो जिसमें हम AI के बारे में डिटेल में बात करेंगे। ये वीडियो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, जिसमें पहले पार्ट में हम बात करने वाले हैं कि AI आखिर है क्या, पुराना AI और नए AI में क्या फ़र्क है। दूसरे पार्ट में हम बात करेंगे कि क्या ये AI कभी भी ह्यूमंस की तरह कॉन्शियस हो सकता है या नहीं। और तीसरे और आखिरी पार्ट में हम सबसे इंपॉर्टेंट सवाल लेंगे कि क्या ये AI हमारी जॉब्स छीन सकता है। तो आइए जानते हैं क्या होता है Artificial intelligence. AI या Artificial intelligence में सबसे बड़ा कीवर्ड है आर्टिफिशियल, क्योंकि ये ह्यूमंस की तरह नेचुरल नहीं होता है। सीरी और एलेक्सा जैसे AI टूल्स तो आप बहुत ज़्यादा टाइम से यूज़ कर रहे हो, बस इसके बारे में उस टाइम बहुत ज़्यादा वाइड स्प्रेड इन्फॉर्मेशन नहीं थी। और ये एक ऑब्वियस सी बात है कि ये ह्यूमंस ने अपने इनपुट से बनाया है, तो यानी कि एक AI वही टास्क परफॉर्म करेगा जिसको आप इनपुट करो उसके अंदर। लेकिन आज की डेट में चैट जीपीटी, डाल ई और मिड जर्नी जैसे AI टूल्स ने पूरे AI इंडस्ट्री को बदल के रख दिया है। इसी रिगार्ड में मैंने पढ़ा एक रिसर्च पेपर, जिस रिसर्च पेपर में बताया गया है कि AI के तीन जनरेशन हैं और इन तीन जनरेशन में से फर्स्ट जनरेशन ऑफ AI कहता है कि ह्यूमन इंटेलिजेंस या ह्यूमन बिहेवियर को एक फिजिकल सिंबल्स के फॉर्म में समझा जा सकता है। AI के सेकंड जनरेशन में बात की जाती है कि ह्यूमन इंटेलिजेंस दो तरीके से स्टोर हो सकती है। पहला तरीका है ब्रेन में छोटे-छोटे बॉक्सेस यानी कि मॉड्यूल्स के अंदर ये स्टोरेज की जा सकती है, और दूसरा तरीका ये है कि ये इंटेलिजेंस मेमोरी में नहीं बल्कि स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के कनेक्शन से बन के आता है।
अगर सिंपल शब्दों में बताया जाए तो AI का फर्स्ट जनरेशन का जो मॉडल होता है वो बहुत ही ज़्यादा नॉलेज ड्रिवन होता है और AI का सेकंड जनरेशन जो मॉडल होता है वो बहुत ज़्यादा डेटा ड्रिवन होता है। और इन दोनों को कंबाइन करके एक नया यानी कि third generation of artificial intelligence को बनाया जा सकता है। इस third gen of artificial intelligence में हम चैट जीपीटी, डैल ई, मिड जर्नी जैसे टूल्स को रख सकते हैं। और जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि ये टूल्स बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, लेकिन एक बात तो अभी भी क्लियर है कि ये सारे AI टूल्स हमारे ही इनपुट के ऊपर काम करेंगे, यानी कि जो ह्यूमंस इन्हें बोलेंगे करने के लिए ये सिर्फ वही टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। पर क्या हो अगर ये AI कॉन्शियस हो जाए?
One of the fun things about LaMDA is they had never released this to the public, but one of the scientists who worked on LaMDA actually quit Google because he feels the tech is conscious, has consciousness. It's gotta be crazy what happens.
अब कुछ ऐसे ही वीडियोस हैं जिसकी वजह से AI के बारे में बहुत ही ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड हो रही है। जिस गूगल साइंटिस्ट के बारे में यहाँ बात हो रही है उसका नाम मैंने इस वीडियो के शुरू में बताया था, वो है ब्लेक लेमोन। और गूगल के ये साइंटिस्ट जो गूगल के AI लैम्डा के ऊपर काम कर रहे थे, उन्होंने ये क्लेम किया कि लैम्डा जो है वो कॉन्शियस हो रहा है। पर क्या ये क्लेम सही है और ये क्लेम किस चीज़ के ऊपर बेस्ड है? ठीक से रिसर्च करने पे ब्लेक लेमोन का एक ट्वीट सामने आता है और उस ट्वीट में वो कहते हैं कि ये जो ओपिनियन उन्होंने लैम्डा के बारे में बनाया था वो प्रॉपरली एक रिलीजियस बिलीफ के ऊपर बेस्ड है और इसके पीछे कोई भी साइंटिफिक फ्रेमवर्क नहीं है। और ऐसा उन्होंने इसलिए बोला क्योंकि वो खुद एक प्रीस्ट हैं। AI और स्पेशली चैट जीपीटी से रिलेटेड बहुत सारी रिसर्चेस आज की डेट में सामने आ रही हैं। उन्हीं में से है एक ये रिसर्च जो बोलती है कि चैट जीपीटी ने थ्योरी ऑफ माइंड के प्रॉब्लम्स को 90% सॉल्व कर लिया है। सिंपल शब्दों में थ्योरी ऑफ माइंड टेस्ट को वो ही पास कर सकता है जो दूसरे इंडिविजुअल्स के अंदर मेंटल स्टेट्स असाइन कर पाए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं कि आप एक्स वाई जी सोच रहे हो तो मैं थ्योरी ऑफ माइंड के टेस्ट को पास कर लेता हूँ। भले ही वो बिलीफ सही हो या गलत हो, आप वो सोच रहे हो एग्जैक्टली या ना सोच रहे हो, पर मेरी उसे असाइन करने की शक्ति को थ्योरी ऑफ माइंड कहते हैं। और चैट जीपीटी ने थ्योरी ऑफ माइंड के दोनों टेस्ट को क्लियर कर लिया है। चैट जीपीटी को 20 अनएक्सपेक्टेड कंटेंट के टास्क और 20 अनएक्सपेक्टेड ट्रांसफर के टास्क दिए गए थे, जिन दोनों में तीन तीन प्रॉम्प्ट्स थे और बाद में इन टास्क को रिवर्स करके भी चैट जीपीटी से पूछा गया था। रिजल्ट सामने आने पर यह आया कि चैट जीपीटी 3.5 जो उसका लेटेस्ट मॉडल है उसने 100% अनएक्सपेक्टेड ट्रांसफर टास्क को पूरा किया और 85% अनएक्सपेक्टेड कंटेंट टास्क को पूरा किया, जो कि एक 9 साल के बच्चे की एबिलिटी के बराबर है। ऑल्दो चैट जीपीटी के जुलाई 2022 के वर्जन और जनवरी 2022 के वर्जन ने थोड़ा लो स्कोर किया था, लेकिन जीपीटी 3.5 जो उसका लेटेस्ट वर्जन है उसने इस टास्क में बहुत ज़्यादा हाई परफॉर्म किया। और इस वीडियो के स्टार्टिंग में आपको याद होगा हमने एक चेस खेलने वाले बॉट के बारे में बात करी थी कि कैसे उसने उसके साथ खेलने वाले एक बच्चे की उंगली को ग्रैब करके उसको तोड़ दिया। और ये कुछ और नहीं बट एक फंक्शनिंग एरर है। उस चेस वाले AI बॉट ने उस बच्चे की फिंगर को एक चेस पीस की तरह समझ के उसको पकड़ लिया और उसे वो छोड़ नहीं रहा था, क्योंकि उस AI बॉट को ये टास्क असाइन किया गया है कि उसको चेस पीस को मूव करना है। इनफैक्ट गूगल का जो AI है लैम्डा, वो खुद अपने रिसर्च पेपर में ये क्लियर करता है कि, कि गूगल ने लैम्डा को एक डायलॉग के लिए ट्रेन किया था, ना कि वन साइडेड कॉन्वर्सेशन के लिए, और इसलिए वो बाकी लैंग्वेज मॉडल से अलग है। साथ ही में उन्होंने ये भी ऐड किया कि लैम्डा जो है वो ह्यूमन कॉन्वर्सेशन को बहुत ही अच्छे से इमिटेट या मिमिक कर सकता है। तो ह्यूमंस जो लैम्डा के साथ इंटरैक्ट कर रहे हैं उन्हें ऐसा लग सकता है कि दूसरी साइड भी एक ह्यूमन बैठा है, पर वो एक्चुअली सिर्फ एक कॉपी कर रहा है ह्यूमन की, बट वो एक्चुअल ह्यूमन नहीं है और ना ही वो किसी तरीके से कॉन्शियस है, वो बस आपको इमिटेट कर रहा है। AI और टेक इंडस्ट्री में बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने भी यही सेम ओपिनियन सामने रखा है कि गूगल का लैम्डा सच बोल सकता है, झूठ बोल सकता है, ऐसा बोल सकता है कि वो हैप्पी है, लेकिन वो बस ह्यूमंस को कॉपी कर रहा है, इमिटेट कर रहा है, वो खुद की कॉन्शियसनेस से ये सब चीज़ें एक्सपीरियंस नहीं कर रहा है। तो इन सब चीज़ों से एक मिसकंसेप्शन तो हमारा AI को लेके हट जाता है कि AI कॉन्शियस नहीं है। हाँ, हम ऐसा कह सकते हैं कि रोबोट्स या मशीन्स या AI के पास माइंड हो सकता है, पर माइंड होने में और कॉन्शियसनेस होने में बहुत ज़्यादा अंतर है और हमें इन दोनों चीज़ों को आपस में कंफ्यूज नहीं कर देना चाहिए। पर कॉन्शियस हुए बिना भी हमने ये देखा है कि AI बहुत सारे टास्क परफॉर्म कर रहा है, तो क्या ये AI हमारे JOB LOSS का रीज़न बन सकता है? ऐसे बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स, ट्वीट्स और यूट्यूब वीडियोस मैं देख रहा हूँ जहाँ पे ये लोग कंफर्मली और दावे के साथ कर रहे हैं कि AI कुछ सालों में आपकी जॉब्स ले ही लेगा। और मुझे नहीं पता वो इतने बोल्ड क्लेम्स किस बेसिस पे कर रहे हैं, किस एविडेंस के बेसिस पे कर रहे हैं, because अभी तक मेरे को नहीं लगता ये करना सही होगा कि हम इतने बोल्ड क्लेम्स बना लें। इनफैक्ट MIT के तरफ से एक रिसेंटली पब्लिश्ड ऑनलाइन पेपर में ये बोला जा रहा है कि AI जो है वो न्यू जॉब्स क्रिएट करेगा और जितनी भी जॉब उसकी वजह से लूज हुई हैं उससे ज़्यादा ही वो क्रिएट करेगा। MIT की रिसर्च के साथ साथ और भी बहुत सारी रिसर्चेज हैं जिसमें एक ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच ली गई है जॉब्स के रिलेटेड। और सबसे इंपॉर्टेंट बात तो वहाँ आ जाती है कि आप किस चीज़ को जॉब की तरह आइडेंटिफाई करते हो। ये बात क्लियर है कि पुराने टाइम्स में हम एग्रीकल्चर को जॉब की तरह आइडेंटिफाई करते थे, फार्मिंग को जॉब की तरह आइडेंटिफाई करते थे, और टाइम जैसे जैसे आगे बढ़ता गया एग्रीकल्चर और फार्मिंग में बहुत ही ज़्यादा JOB LOSS देखने को मिला। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि पूरे वर्ल्ड में JOB LOSS ही होता गया और बहुत ही ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट हो गई? नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे न्यू सेक्टर्स इमर्ज हुए जिसमें जॉब्स इंक्रीज होने लगी, जिसमें एम्प्लॉयमेंट के चांसेस हाई होने लगे। तो इससे एक बात ये साफ हो जाती है कि हम एम्प्लॉयमेंट किस चीज़ को बोलते हैं वो टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। आज जिसको हम एम्प्लॉयमेंट समझते हैं वो हो सकता है AI के बहुत ज़्यादा इंपैक्ट के बाद चेंज हो जाए, और यही होप MIT के पेपर में भी हमें देखने को मिलती है। अब आने वाले AI हमारे सोशल, पॉलिटिकल और मेंटल इश्यूज पे किस तरीके से इंपैक्ट डालता है वो तो देखने वाली ही चीज़ है, उसको सिर्फ स्पेकुलेट किया जा सकता है, उसको कभी भी क्लेम नहीं किया जा सकता है। और जैसे जैसे AI के रिगार्ड में नई न्यूज़ और नई फाइंडिंग्स आती रहेंगी मैं आपके साथ वो सब शेयर करता रहूँगा, वो भी एक वेल रिसर्च तरीके से। तो घबराने की बात बिल्कुल नहीं है, अपने आप को अपडेटेड रखिए, अपने आप को इन टूल्स से यूज टू बना लीजिए, क्योंकि अगर आप इन चीज़ों से ट्रेंड होंगे तो हो सकता है कि आपको इस चीज़ों के बारे में बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। So just keep subscribed, stay updated, and I will meet you in the next one. Till then, take care, see you and have a great day.